Hello friends, good evening, नमस्कार, सत श्री अकाल जी दोस्तों। मैं दीपक रोहिला आपका स्वागत करता हूं Money Mantra के एक और यूट्यूब वीडियो में, जहां हम बात करने वाले हैं Swing trading के कुछ बेहतरीन stocks जो आने वाले टाइम में हमारे पोर्टफोलियो में ग्रीन ला सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले जो अपने twelve thousand seven hundred subscriber हैं उनका दिल से धन्यवाद दोस्तों। आप लोगों का प्यार, आप लोगों का आशीर्वाद ऐसे ही लाइक और कमेंट के रूप में मिलता रहे तो एक मोटिवेशन मिलता है, जिससे मैं रेगुलर बेसिस पे आपके साथ कुछ स्टॉक आइडिया शेयर करता हूं, जिससे हमारे पोर्टफोलियो में ग्रीन आ सकती है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों और पहला स्टॉक डिस्कस करते हैं। पहला स्टॉक दोस्तों ग्रीव्स कॉटन। तो ग्रीव्स कॉटन क्या करती है? इंजन मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है कंपनी। कंपनी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। Greaves Cotton is engaged in the manufacturing of engines, engines applications, trading of power trailers and spare parts of engines, electrical vehicles. इन चीज़ों में काम करती है, चीज़ बनाती है और ट्रेड भी करती है। कंपनी की मार्केट कैप है thirty two hundred sixty eight crore. Company के ऊपर डेट भी है एट्टी सेवन सी आर का, जो बहुत ज़्यादा नहीं है। डेट टू इक्विटी रेशियो आप चेक करेंगे पॉइंट जीरो सिक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जितना जीरो के पास होगा उतना ही अच्छा होगा। अब बात करते हैं चार्ट पे। कंपनी छोटी नहीं है, कंपनी की इंडस्ट्री की पी से स्टॉक की बहुत ऊपर है, four eighty one. I don't know ये डाटा सही है या नहीं है, बट स्टॉक की पी इंडस्ट्री की पी से बहुत ऊपर शो हो रही है। अब हम बात करते हैं चार्ट पे कि चार्ट पे ये कैसा लग रहा है अपने को। देखो चार्ट पे अपॉर्चुनिटी से पहले हम बात करना चाहेंगे कि ये यहाँ से फरवरी दो हज़ार इक्कीस से, देखो ये एक सपोर्ट रेंज है, यहीं से स्टॉक बार बार उठने की कोशिश करता है और ये इसी के आसपास ही वापस आ रहा है। यहाँ से फिर उठने की कोशिश की, मोमेंटम नहीं मिला, वापस से साइडवेज गया, डाउन ट्रेंड में गया। अभी वापस से देखो ये यहाँ पे सपोर्ट लिया है, तो ये सपोर्ट है one twenty three, one twenty four, one twenty five, ये सपोर्ट है। अभी ये ट्रेंड लाइन से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है, तो ये ट्रेंड लाइन से जब तक बाहर रहेगा, ट्रेड होता रहेगा तो अच्छा लगेगा। तो ये स्टॉक वन फोर्टी रुपीज़ पे अभी ट्रेड कर रहा है। अगर आप छोटे समय से ट्रेड करना चाहते हैं तो आप वन थर्टी थ्री के स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करें, और थोड़ा सा पोजीशनल व्यू रखना चाहते हैं तो वन ट्वेंटी थ्री या वन ट्वेंटी फाइव के स्टॉप लॉस से इसमें निवेश कर सकते हैं दोस्तों। वन फोर्टी फोर पे अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है। वन छोटे समय में आपको वन फिफ्टी, वन सिक्सटी के लिए जा सकते हैं। फर्दर मोर अगर आपके पास समय है, आप अगर आपका पेशेंस है, आपको आपका समय अलाउ करता है, जेब अलाउ करती है, one eighty five, one eighty, two hundred, two hundred twenty, two hundred forty and two hundred sixty, in target के लिए आप स्टॉक में निवेशित रह सकते हो। ये स्टॉक अपने को क्या दे सकता है? ये स्टॉक अपने को दे सकता है करीबन एट प्रेजेंट लेवल से एट्टी परसेंट के रिटर्न दे सकता है। और इसके लिए अगर आपको एट्टी परसेंट के लिए जाना है तो आपको देना पड़ेगा समय, at least one year around time इसके साथ आपको स्पेंड करना पड़ेगा, one year plus time spend करना पड़ेगा। तो या तो आप शॉर्ट टर्म व्यू से ट्रेड कीजिए या पोजीशन व्यू से ट्रेड कीजिए, ये आपको माइंड में क्लैरिटी लेके आनी चाहिए, उसके बाद ही आप ट्रेड में जाएं। अगले स्टॉक की बात करते हैं तो दोस्तों Tanla platforms. Tanla platform weekly candlestick पे हम बात कर रहे हैं। स्टॉक में हम देखो एक ये इंडिकेटर यूज कर रहे हैं ई एम ए नाइन, ठीक है जी। दूसरा हम इंडिकेटर यूज कर रहे हैं आर एस आई, केवल दो ही इंडिकेटर यूज कर रहा हूँ, और भी इंडिकेटर्स यूज करता हूँ बट ये सिंपल है, वॉल्यूम इंडिकेटर है, ई एम ए है, आर एस आई है, ये सिंपल है, सफिशिएंट है Swing trading के लिए। अगर इनको फॉलो कर लोगे ना और वन इज टू टू के रेशियो में ट्रेड लोगे तो लॉस नहीं होगा अपने को। अब बात करते हैं ये सपोर्ट लेवल कहाँ पे, देखो यहाँ पे कभी इसका टॉप पे और यही सपोर्ट बन रहा है यहाँ पे, तो 893 के आसपास सपोर्ट मिल रहा है इसको। आज की इस वीक की कैंडल ज़बरदस्त है, आज के दिन की कैंडल बड़ी ज़बरदस्त है, तो इस वीक में ना बड़ा ही अच्छा वॉल्यूम बन के आ रहा है इसमें। और आर एस आई भी आपको क्या इंडिकेट कर रही है, देखिए यहाँ से एक अप मूव की तरफ जाने की पूरी कोशिश है। तो यही चीज़ हमको देना कि यहाँ पे ई एम ए का क्रॉस ओवर आ रहा है और आर एस आई साथ दे रहा है, तो हमको स्टॉक में एंट्री ले लेनी चाहिए। 1090 पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। डे टाइम में ये अपने दोस्तों के साथ शेयर किया था। ये एक छोटी सी हर्डल है 1125 की, उसके बाद स्टॉक आपको 1280 दे सकता है, 1400 जा सकते हैं हम, 1600 जा सकते हैं हम, 1770 जा सकते हैं। और फर्दर मोर समय अलाउ करता है तो 2000 से 2100 के लिए भी इस स्टॉक में जा सकते हैं। बट सब स्टॉप लॉस बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टॉप लॉस को आपको 893 ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, यहीं पे स्टॉप लॉस बन रहा है इसका, थोड़ा सा दूर का स्टॉप लॉस है but stop loss is important. बिना स्टॉप लॉस के प्लीज़ ट्रेड ना करें दोस्तों। तो ये स्टॉक भी अपने को क्या बना के दे सकता है, करीबन 90% के रिटर्न यहाँ से निकल सकते हैं। स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड करें। और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट स्टॉक है अपना HCC, हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी। तो हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी आप जानते हैं कि ये गवर्नमेंट की एंटिटी है और कंस्ट्रक्शन के काम में, बिजनेस में काम करती है। तो अभी ये आपको वीकली है, मैं वीकली की बजाय मैं आपको इस स्टॉक का मंथली कैंडल दिखाना चाहता हूँ। ये इसका मंथली कैंडल है। अब केवल ये वाली रेंज देखेंगे तो क्या आपको ये एक ब्रेकआउट नज़र आ रहा है यहाँ पे? हम केवल ये वाली रेंज की बात करें तो क्या ये एक ब्रेकआउट है दोस्तों? वॉल्यूम भी अच्छा है, मंथली कैंडल है, आरएसआई भी अच्छा 73 का है, तो ये ब्रेकआउट अपने को क्या दे सकता है?
ये ब्रेकआउट आपको फिफ्टी सिक्स रुपीज़ के लेवल तक भी लेके जा सकता है। पहले एक स्टॉप लॉस की लाइन ज़रूर लगा लेते हैं दोस्तों। स्टॉप लॉस हमको रखना चाहिए यहाँ पे ट्वेंटी थ्री रुपीज़ पे, और अब लगाते हैं ये फिफ्टी सिक्स रुपीज़ की लाइन जो इसके टारगेट को शो कर सकती है। अब जब ये 44 को क्रॉस करेगा तो देखो 44 एक बहुत बड़ा टाइम गैप भी देखिए, दिसंबर 2010 में ये यहाँ पे था और ये नेक्स्ट वन ईयर में 44 को क्रॉस करता है, नेक्स्ट वन ईयर में भी करता है, मे बी हम सिक्स मंथ में भी यहाँ पे पहुँच जाएं, नेक्स्ट वन ईयर में भी करता है। तो यहाँ से एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट इधर मिल सकता है अपने को, और फर्दर अगर आगे तक हम इसको होल्ड करते हैं तो सेवेंटी टू रुपीज़ के टारगेट भी अपने को मिल सकते हैं। हमको क्या करना है, पेशेंस के साथ इसको होल्ड करना है। पेशेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आपके अंदर पेशेंस है तभी आप पैसा बना सकते हो। स्टॉप लॉस आपके सामने है, टारगेट आपके सामने forty four, fifty five, seventy rupees. Further अगर आपका समय आपको अलाउ करता है तो आप हंड्रेड रुपीज़ के लेवल के लिए भी रोक सकते हो। और ये स्टॉक भी अपने को अगर पेशेंस आपके पास है तो two hundred plus percent plus के रिटर्न भी अपने को निकाल के दे सकता है स्टॉक। नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट स्टॉक है जुआरी इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अब इसके मंथली चार्ट देखो, मंथली चार्ट दिख रहा है तो मंथली चार्ट पे क्या हम यहाँ पे एक, एक ये लाइन है दोस्तों, ठीक है जी। अब हम इसकी बात करते हैं वीकली चार्ट पे। तो वीकली चार्ट पे ये एक ब्रेकआउट नज़र आ रहा है अपने को, हालांकि ब्रेकआउट आया नहीं अभी। तो क्या हम एक ऐसी चीज़ सुनी आपने, बाय बिफोर ब्रेकआउट बोलते हैं ना लोग कि ब्रेकआउट से पहले ही खरीद लिया मैंने स्टॉक। तो प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट चाहिए उसके लिए। तो ये कप एंड हैंडल फॉर्मिंग में है दोस्तों, फॉर्मेशन में है दोस्तों। ये डे टाइम में हमने अपने जो दोस्त हैं प्रीमियम ग्रुप के लोग हैं उनके साथ शेयर किया था। ये 183 के आसपास उनके साथ शेयर किया था। 193 पे ये क्लोज हुआ है, तो 20% के अपर सर्किट में क्लोज हुआ है स्टॉक। तो डे टाइम में उनके साथ पहले ही शेयर कर दिया था। तो यहाँ से ये स्टॉक कप एंड हैंडल का जो ब्रेकआउट आता है वो ये आता है, उसके टारगेट ये मिलते हैं। तो 400 रुपीज़ के ये लेवल हैं दोस्तों। अभी स्टॉक ट्रेड कर रहा है 193 पे। तो अगर आपके अंदर पेशेंस है तो आप इस स्टॉक में होल्ड करिए एक साल के अराउंड टाइम के लिए, और आपको 100% के रिटर्न ये आपको दे सकता है दोस्तों। अब बात करते हैं जुआरी इंडस्ट्री के बारे में, करती क्या कंपनी।
जुआरी इंडस्ट्रीज के बारे में, Zuari Zuari Global is the holding company of well established and diversified advertise group. The group companies of 23 company, इस कंपनी ग्रुप के पास 23 कंपनी है इन फोर इंडस्ट्रीज वर्टिकल्स, एग्रीकल्चर में है, इंजीनियरिंग में है, इंफ्रा है, लाइफस्टाइल है, रियल एस्टेट एंड सर्विसेज। तो जो कंपनी की हम बात कर रहे हैं तो वो काफ़ी डाइवर्सिफाइड बिजनेस में है। 577 सीआर की इसकी वैल्यू है। कंपनी के पास डेट बहुत ज़्यादा है, 2349 सीआर का डेट है। तो डेट टू इक्विटी रेशियो भी एक के पास है। तो हमको यहाँ पे ऐसी कंपनी के अंदर नोट मोर देन 1% या 2% से ज़्यादा निवेश नहीं करना चाहिए। हम निवेश कर रहे हैं एक अच्छे चार्ट पैटर्न की वजह से जो दिखने को मिल रहा है, बट ऐसी कंपनी में बहुत ज़्यादा investment मतलब हैवीली investment नहीं करना चाहिए। मैं सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप 4-5% इसमें इन्वेस्ट कीजिए। मैं सजेस्ट ये करूँगा कि केवल 1 से 2% अपने पोर्टफोलियो का ऐसी कंपनी में। देखो हमने यहाँ पे कुछ मिला है जो बहुत बड़ी investment शेयर नहीं करने का, मार्केट कैप से ज़्यादा कंपनी का डेट है, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। डेट टू इक्विटी रेशियो काफ़ी ऊपर है, तो इसको या तो आप अवॉइड कर सकते हो या केवल 1 या 2% होल्ड कर सकते हो। बस आपको होल्ड करना पड़ेगा एटलीस्ट 1 ईयर के लिए। अगर 1 ईयर के लिए होल्ड कर सकते हो तो इस स्टॉक में आपको जाना चाहिए, एल्स इसको आप अवॉइड भी कर सकते हो। हालांकि इसने लास्ट 1 ईयर में 32% के रिटर्न दिए हैं और लास्ट 3 ईयर में 45% के रिटर्न दिए हैं। तो आगे भी पैसा बनने की अच्छी संभावनाएं हैं, but as a 50-50 chance इसमें आप डिसीजन अपने आप से लीजिए कि आपको कितना पैसा निवेश करना चाहिए इसके अंदर। तो आज के वीडियो में यही था स्टॉक दोस्तों, यही 4 स्टॉक थे जो आप लोगों के साथ शेयर करने थे। आप लोगों का व्यू मुझे जानना है, मुझे, मैं ईगरली वेट करता हूं आपके कमेंट्स के लिए, आपके, अ, लाइक्स के लिए। आपके कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आपके कमेंट मुझे एजुकेट करते हैं। हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए मैं बिल्कुल जीरो हूँ, काम का नहीं हूँ, मेरे stocks अच्छे नहीं, आइडिया स्टॉक आइडियाज़ हैं अच्छे नहीं होते होंगे, बहुत से लोग हो-, सोच सकते हैं ऐसे, बट मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ आपके साथ कुछ अच्छे स्टॉक आइडिया शेयर करूँ। और मोटिव यही है कि डे एंड पे आप जो वीडियो देख के समय व्यतीत कर रहे हैं, समय इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो उस समय की वैल्यू आपको अच्छे 3 4 5 स्टॉक मिले जहां पे आप अपने पोर्टफोलियो में investment पर्पज से निवेश कर सकते हैं। Thank you friends, have a wonderful time. जय हिंद, जय भारत दोस्तों, हम फिर मिलेंगे।